हालो नमस्टे बयाजी तो मैं यह कहना चाहती थी कि जो मेरी अभी पीछे कमर का धर्द होगा था बहुत ही ज्यादा उसके लिए आपने मुझे इलाज बताया उसके लिए आपका महर्द धने रद मैं पहले कमर मेरी इतनी दर्द होगी थी कि मैं बेट से हिल भी नहीं पारी तो मेरे चोड़ शोड़ बच्चे और नहीं उठा पारी थी तो तब मेरे को मैंने आपको फोन किया और मैंने इलाज पूछा आपके बताया इलाज से जो भी आपने बताया मुझे जो होमोपातिक का और अएर्वेदिक इस इलाज और असाती साथ आपने जो मुझे दवाईयां बताएं जैसे होमोपातिक की आनिका बायक रॉम और कंत और साइलम बगरा और देशी इलाज में आपने मुझे बताया था कि अरंडी के पत्ते और अरंडी का इस तेल लगाना है कमर पर उससे मुझे बहुत फायदा हुआ प्लस जो होमोपातिक दवाईयां उससे और ज़ारा पायदा हुआ और उसके साथ सच जो आप देल बताते हैं बनाया हुआ उससे मुझे बहुत आराम मिला उससे मैंने पैरों के तलवे में मालिश की उंगलियों की जो पॉइंट्स होते हैं पैरों के उनको प्रेस करके जैसे आपने बताया था वैसे करके उससे भी बहुत अराम मिला दूसर जो आपने काड़ा बताया था काड़े में काड़ा में डालना था मेथी दाना सुंड अजवाइन लसुन अवाल के लेना था और हल्दी इनको मिला के एक काड़ा बताया था आपने जो हर एक घंटे में लेना था उसस मुझे बहुत फायदा हो उसके साथ साथ उस काड़े से दर्द के साथ साथ मुझे उसमें मेरे वेट रिट्यूज में भी बहुत मदद की उस काड़े ने इस काड़े को पीने से मेरा वेट भी काफी कम हुआ है सब ही बोल रहे हैं कि वेट भी सही हो गया है चर्वी भी घटी है थोड़ी तो इस सब के लिए आपका बहुत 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 धनेवार अब मैं बिल्कुल ठीक हूँ पहले मैं जहां बिश्टर से उठने पारे थी अब मैं बिल्कुल पहले की तरह रूटीन में आगी हूँ बच्चों को उठा सकते हूं घर का हर काम कर सकते हूं भाब दोड है तो उसके लिए आपका बहुत-बहुत धन्यगत भाया जी ऐसे हमें बशत्कॉल करते रहे हैं और हम अपनागें की यह बात तो उसके लिए आपका बहुत-बहुत धन्यगत अधमी कि नवस्कोड़ बिल्कूल